अब आज के स्मैकडाउन के मेन इवेंट में रोमन रेंस हमें पॉल हेमन के साथ दिखाई दिए। इसके बाद क्राउड कॉडी कॉडी के ज़बरदस्त चैंट्स लगाता है। रोमन रेंस कहते हैं वाइजमैन ने एक वादा किया था और ट्राइबल चीफ ने अपने वर्ड्स का पालन करा है और मैं सच में अकेला आया हूँ, कोई ब्लड लाइन मौजूद नहीं है, वाइजमैन है बट वो खतरा नहीं है, तो ले आओ कॉडी रूड्स को बाहर, वक्त आ चुका है मुझे एक्नॉलेज करने का। तभी स्क्रीन पे कॉडी रूड्स आते हुए दिखाई देते हैं, उनकी एंट्री होती है। रोमन रेंस कहते हैं चलिए फिर हम आ ही गए हैं, मैं अकेला आया हूँ, तुम्हारे बारे में बताओ। कॉडी रूड्स कहते हैं देखो मैं अपने वादे पे हमेशा खड़ा रहता हूँ, अकेले हो तो मैं भी अकेला आया हूँ। रोमन रेंस कहते हैं तुमने कहा था ना कि वो अकेला आएगा, तुमने माना भी, तुम बेवकूफ़ हो, तुम एक जोकर हो मेरे लिए। सुनो सुनो, मेरे नज़रिए से तुम इन सभी मुकाबलों के लिए फिट नहीं हो, तुम पागल हो, तुम्हें लगता है तुम दिल से सोचते हो लेकिन दिमाग से सोचो तुमने एक महीने में क्या किया है। तुमने मेरे छोटे भाई सेथ रॉलिंस से दोस्ती बढ़ाई है, क्या हुआ जब तुम मुश्किल में थे तो सेथ कहाँ था? सेथ तो आया नहीं, उसने तो तुम्हें अपनी असलियत दिखा दी, उसने कहा था वो तुम्हारी हेल्प करेगा, तुम्हें याद है ना मैं और सेथ रॉलिंस शील्ड में एक साथ थे, एक मजबूत अंडरस्टैंडिंग थी हमारे बीच में, आ, मेरा भाई है, मेरी फैमिली मेम्बर्स मानता था मैं उसे, लेकिन उसने हमारी पीठ में छुरा घोंपा। तुम्हारे साथ नहीं होगा इसकी क्या गारंटी है, इसलिए तुम बेवकूफ़ हो। कॉडी रूड्स कहते हैं क्या तुम पूछ रहे हो कि मैं शील्ड को याद कर सकता हूँ या नहीं? मुझे याद है शील्ड एक अच्छी टीम थी, कभी ना रुकने वाली टीम थी, उसके बाद क्या हुआ मैं तुम्हें याद दिला दूं। कॉडी रूड्स नाम शील्ड से ख़त्म होने से जुड़ा हुआ है। देखो मैं यहाँ से गया ज़रूर था लेकिन मैं सोया नहीं था, मेरी आंखें खुली हुई थीं, सब देख रहा था मैं। क्या मैं सेथ रॉलिंस पे भरोसा कर सकता हूँ? क्या तुम लोगों को लगता है मैं सेथ रॉलिंस पे भरोसा कर सकता हूँ? वो क्राउड से पूछते हैं। सेथ रॉलिंस शायद मुझसे नफरत करता हो, इस बारे में वो भले ही मुझसे गुस्सा हो जाए कि मैं उसका नाम उछाल रहा हूँ, बट तुमसे वो बहुत ज़्यादा नफरत करता है। क्या तुम अपने पार्टनर पे भरोसा कर सकते हो? रॉक पे भरोसा कर सकते हो? हम लोग शायद थोड़े से कंफ्यूज होंगे, ब्लड लाइन में असल में उस्ताद कौन है, ट्राइबल चीफ या फाइनल बॉस? रोमन रेंस कहते हैं कि पुरानी बातें हैं, क्या यही बोलना आता है तुझे? सोच समझ के नेता की तरह बड़े बड़े डायलॉग मार रहा है यहाँ खड़े होके। कोई भी है यहाँ जिनके बेटे को आगे भेजना चाहते हो, ऑटोग्राफ मिल जाएगा। तुम वादे करते हो बट करते नहीं हो, झूठे हो तुम, वादा देके दिल तोड़ देते हो, तुम दो नंबर के इंसान हो और हमेशा रहोगे क्योंकि मैं नंबर वन हूँ हमेशा के लिए। कॉडी कहते हैं थोड़ा सच्चाई के बारे में बात करते हैं। मुझे पता है तुम मिरर में देखते होगे, तुम्हारे अंदर का बच्चा कहता होगा, चाहे वो फ्लेयर ऑस्टिन की लिस्ट में आना है तो मैं मैं समझ चुका हूँ इस बात को कि आगे आने वाली जनरेशन है वो शायद तुम्हारी तरह बनना चाहेगी। तुम मेरी किस्मत के बारे में नहीं जानते हो, तुम मुझे अपने से नीचे समझते हो। मैं रेसलमेनिया 40 में जाऊंगा और वहाँ हराऊंगा, और मैं नंबर दो नहीं, मैं नंबर वन हूँ। गुड लक रेसलमेनिया के लिए। कॉडी रूड्स इसके बाद हाथ बढ़ाते हैं बट रोमन रेंस पीछे हटते हैं और बाहर निकल जाते हैं। इसके बाद रोमन रेंस चुटकी बजाते हैं, तभी क्राउड में से सोलो सिकोआ और जिम्मी ऊसो आ जाते हैं, रोमन रेंस के साथ आगे खड़े हो जाते हैं। अब कॉडी रूड्स भी हंसने लग जाते हैं, तो दिखता है कि सेथ रॉलिंस और जे ऊसो भी क्राउड में थे।
वो भी आके कॉडी रूड्स को रिंग में ज्वाइन कर लेते हैं। मतलब ना रोमन अकेले थे ना कॉडी रूड्स। इस बार कॉडी ने तुरुप का इक्का रोमन रेंस पे फेंक के मारा है। यहीं आज स्मैकडाउन का एपिसोड एंड हो जाता है। रोमन रेंस और कॉडी रूड्स के बीच फेस ऑफ हुआ, दोनों के बीच अकेले आने की बात हुई थी, बट दोनों अपना बैकअप लेकर आए थे। वहीं स्ट्रीट प्रॉफिट्स और Austin Theory Waller next round के लिए क्वालिफाई कर चुके हैं रेसलमेनिया 40 में होने वाले six pack tag team match के लिए। वहीं रे मिस्टीरियो और डोमिनिक के बीच एक बार फिर से मैच दिखेगा, दिखाया तो डब्ल्यू डब्ल्यू ई ने यही है। अब रेसलमेनिया को ज़्यादा टाइम नहीं रहा है। वहीं कॉडी रूड्स और रोमन रेंस फिजिकल नहीं हुए और ना ही डब्ल्यू डब्ल्यू ई इनको कराएगी। बड़ा पेपर व्यू जो है रेसलमेनिया 40, ठीक ठाक एपिसोड था इनके बीच। आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। अभी की वीडियो में इतना ही, पसंद आए तो लाइक और शेयर करें। उस तरह की इंटरेस्टिंग अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.